हेलो एंड welcome दोस्तों, Lakhaipurtv पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बता रहा हूँ विक्स के घरेलू फायदे के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते ही होंगे कि विक्स वेपोरब का इस्तेमाल सर्दी, खांसी, सीने की जकड़न होने पर करते हैं। नाक बंद होने और गला खराब होने पर भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये सब तो इसके नॉर्मल प्रयोग हैं। आज आप जानेंगे विक्स वेपोरब के दूसरे कुछ चमत्कारी प्रयोग के बारे में। विक्स वेपोरब आयुर्वेदिक फार्मूले पर बनी हर्बल दवा है। कपूर, यूकोलिप्टस तेल और मेंथॉल इसका मुख्य घटक है। कील मुहासों को दूर करने के लिए भी आप विक्स वेपोरब का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे दिन में कई बार लगाइए और फायदा देखिए। मच्छरों से बचने के लिए, मच्छर हमारे देश की समस्याओं में से एक है। मच्छर के काटने से ही मलेरिया बुखार जैसी बीमारी हो जाती है। मच्छरों से बचने के लिए शरीर पर और अपने कपड़े पर विक्स वेपोरब लगाइए, मच्छर पास नहीं आएंगे। फटी एड़ियों पर भी विक्स की मालिश करने से बहुत फायदा होता है। माइग्रेन में भी अगर माथे पर विक्स वेपोरब की मालिश की जाए तो दर्द में फायदा होता है। जोड़ों और मांसपेशियों के दर्द और सूजन में भी विक्स वेपोरब की मालिश कीजिए, फायदा मिलेगा। इसे कम से कम पाँच दस मिनट तक मालिश करना चाहिए। फटे और सूखे होठों पर विक्स वेपोरब सोने से पहले लगाने से फटे होंठ ठीक हो जाते हैं। महिलाओं में गर्भावस्था के बाद होने वाले स्ट्रेच मार्क्स को भी दूर करने के लिए यह बहुत असरदार है। जैसा कि आपने देखा होगा, प्रेगनेंसी के समय पेट का साइज बढ़ने से पेट के निचले हिस्से में धारी वाले निशान हो जाते हैं। इन निशानों को दूर करने के लिए विक्स वेपोरब की मालिश कीजिए। दो तीन हफ्ते में ही स्ट्रेच मार्क्स दूर हो जाते हैं और स्किन नॉर्मल हो जाती है।
दाद, खाज, खुजली और एक्जिमा होने पर भी इसकी मालिश कीजिए और फ़ायदा देखिए। कट जाने, छिल जाने या खरोंच लगने पर भी इसे लगाने से फ़ायदा होता है। सर्दी, खांसी, जुकाम होने पर इसे पैरों के तलवों में लगाकर मोज़ा पहन लें। इसे सोने से पहले लगाएं, बहुत फ़ायदा होगा। ड्राई स्किन या सूखी त्वचा वालों के लिए यह मॉइस्चराइज़र की तरह काम करता है। विक्स वेपोरब एक ऐसी चीज़ है जो हमारे देश के अलावा दुनिया में हर जगह मिल जाती है, जिसे आसानी से लेकर आप इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की जानकारी विक्स वेपोरब के घरेलू प्रयोग के बारे में। इसी तरह की दूसरी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए नई अपडेट पाने के लिए और बीमारियों को दूर करने के आयुर्वेदिक फार्मूले और घरेलू नुस्खे जानने के लिए। आज की जानकारी अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिए ताकि दूसरे लोग भी इसका फ़ायदा ले सकें। आपका एक शेयर किसी को भी बीमारी से मुक्ति पाने में मदद कर सकता है। आज की इस जानकारी को आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक कर पढ़ सकते हैं। जो मैंने आज बताया है इसके बारे में कोई सवाल हो तो कमेंट के माध्यम से हमसे पूछिए। आपके सवाल, आपकी राय और सुझाव का स्वागत है। आप स्वस्थ रहें, यही हमारी कामना है। धन्यवाद।